आप देख रहे हैं Young Bites, मैं हूं आपके साथ पूजा ठाकुर। आपको बता दें कि कुत्तों की काटने की समस्या जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रही है और पिछले कई सालों के आंकड़ों की बात की जाए तो इसका ग्राफ जो है वो दिन बर दिन बढ़ा है। ऐसे में जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की बात की जाए तो लगातार इस पर काम कर रही है, लेकिन फिर भी जो ये केसेस है वो बढ़ते जा रहे हैं। ऐसे में किस तरह के कदम उठाए जा रहे हैं, चाहे स्ट्रीट डॉग की बात की जाए चाहे पालतू कुत्तों की बात की जाए, तो किस तरह से कदम उठाए जा रहे हैं। और कुछ दिन पहले की बात की जाए तो रैबीज़ डे की अवेयरनेस भी जो है लोगों में लाई गई थी, लेकिन उससे पहले हमें क्या कुछ कदम जो है उठाने चाहिए और जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इसको लेकर किस तरह से काम कर रहा है, आज इसी सब बातचीत के लिए हमारे साथ जुड़ने जा रहे हैं health officer doctor Vinod Sharma. सबसे पहले सर आपका बहुत बहुत स्वागत है Young Bites में।
Thank you very much.
Sir, जिस तरह से कुत्तों के काटने की अगर बात करें तो जम्मू म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इस पर किस तरह से काम करे, चाहे वो पालतू कुत्ते हो चाहे स्ट्रीट डॉग्स हो?
डॉग बाइट जो है मैडम, चाहे वो पेट डॉग हो चाहे वो स्ट्रे डॉग हो, उसमें मतलब स्ट्रे डॉग का यही है कि जितनी जल्दी हो सके इनकी पॉपुलेशन जो है थोड़ा हम कम कर पाएँ।
जी।
तो उसके लिए जो है वो हमारा जो है एक प्रोग्राम है जो रूपनगर में हम क्या करते हैं, जिस एरिया के भी डॉग्स होते हैं हम उनको वहाँ से ले जाते हैं और फिर उनका ऑपरेशन करते हैं और उसके बाद 3-4 दिन के बाद जब बिल्कुल ठीक हो जाते हैं उनको हमें उसी जगह छोड़ना पड़ता है जिस जगह से हम उनको उठा के ले सकते हैं। आज की डेट में कोई भी, आपको पता होगा कि एनिमल राइट्स जो हमारे हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग हैं कि किसी भी डॉग को हम किसी भी एरिया से बिना उनकी परमिशन के या मतलब बिना इन्फॉर्मेशन के हम उसको लिफ्ट नहीं कर सकते। सो बड़ा केयरफुली हमें उनको लिफ्ट करना पड़ता है और उसके बाद उसी एरिया में छोड़ना पड़ता है। जब हमें फ़ोन आते हैं, सर प्लीज़ हमारे एरिया से आप ले जाइए और कहीं वो छोड़िए, ये बिल्कुल इलीगल है, कानून के ख़िलाफ़ है, इसमें FIR laws होती है। इसलिए किसी भी मोहल्ले का जो डॉग है, हमें जब उसको हम ले जाते हैं, उसका जब हम ऑपरेशन करते हैं या उसका कोई ट्रीटमेंट करते हैं, अगर कोई वो थोड़ा वुंडेड है तो पूरा इलाज करके जो एनिमल हस्बेंड्री भी करती है तो, लेकिन हर इंसान को छोड़ना उसी एरिया में पड़ता है जो स्ट्रीट डॉग है, जिस एरिया से उसको लिफ्ट किया जाता है।
जी, तो और क्या कुछ कदम जो है इसको लेकर उठाए जा रहे हैं? डॉग बाइट्स की केसेस जो है वो बढ़ते जा रहे हैं, कई सारे कदम तो उठाए जा रहे हैं, लेकिन इसका जो ग्राफ है वो बढ़ता जा रहा है, क्या कारण सबसे पहले मानते हैं आप?
मैडम, अगर आपने डॉग बाइट्स को रोकना है तो जो ओनली जो इसका वे है वो यही है कि जितनी जल्दी हो सके हम डॉग्स की पॉपुलेशन को कम करें। और जो एकमात्र हमारे पास उसका जो सोल्यूशन है वो है स्टेरिलाइजेशन ऑफ the dogs. जो ABC programme जो हम चला रहे हैं वो हमारा पास जितनी स्पेस है, हमारे डॉक्टर सुशील हैं, वेटरनरी सर्जन हैं, जिनके मतलब लीडरशिप में वो सारी टीम जो है रूपनगर में काम करती है और लगातार वहाँ से I think 25 to 30, जिसका मैं भी मेंबर हूँ, 25-30 ऑपरेशन जो है पर डे होते हैं और बड़े अच्छी तरह से, कभी आपको मौका मिले आप भी रूपनगर जाइए कि बड़ी अच्छी तरह से उनको उन्होंने डॉग्स को वहाँ रखते हैं और उसके बाद जो डॉग ठीक होता है तो उसी एरिया में उसको छोड़ देते हैं। तो हमें बहुत जल्दी जैसे हम अपनी इंडिया की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर रहे हैं, मतलब वहाँ भी हमें प्रॉब्लम आ रही है, ऐसे ही हमें डॉग्स की पॉपुलेशन को हर मोहल्ले में कंट्रोल करना पड़ेगा। कुछ टाइम लगेगा, लेकिन ये I think 1 साल या 2, मैक्सिमम 2 साल के अंदर अंदर ये सारी प्रॉब्लम जो है बहुत, अगर ख़त्म नहीं तो कम हो जानी चाहिए।
जी, तो ये जो प्रॉब्लम है ये इतनी जल्दी ख़त्म होने वाली नहीं, लेकिन ऐसे में क्या कुछ प्रिकॉशन जो है हमें लेने चाहिए? और कई बार ऐसा देखा जाता है जब डॉग बाइट या किसी भी एनिमल की बाइट जो है वो रहती है तो ऐसे में जो लोग हैं वो घरेलू उपचार जो है वो करने लग जाते हैं और ऐसे में रेबीज़ होने का खतरा रहता है और रेबीज़ अब अगर एक बार हो गया तो उसकी जान बचाना काफ़ी मुश्किल रहता है। क्या कहें?
मैं इस बारे में ऐसे कहूँगा कि जो हमारी क्लिनिक्स हैं, जो एंटी रेबीज़ क्लिनिक्स जो हैं, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी हैं और हमारे मेडिकल कॉलेज में भी हैं, स्पेशलाइज क्लिनिक्स हैं। ऑन एवरेज I think कोई 40-50 cases per day medical college में आते होंगे डॉग बाइट के। तो इसमें जो मेन बात जो लोगों को जो है, लोगों को जो सबको पता होना चाहिए कि हमें इसको पानी के साथ, साबुन के साथ अच्छी तरह से 10-15 मिनट इसको धोना होता है। उससे बहुत ज़्यादा वायरस जो है वो वॉश हो जाता है जहाँ बाइट होता है।
जहाँ पे बाइट होता है। जी।
मतलब ये चीज़ सबको करनी चाहिए। मतलब आप रनिंग वाटर में सोप के साथ अगर आप उसको मतलब वॉश करेंगे तो बहुत सारा रिस्क जो है वो हमारा ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद आप डॉक्टर के पास जाइए, जो स्पेशलाइज्ड डॉक्टर है इसका मैं बोलूँगा उसके पास जाइए। मेडिकल कॉलेज में हमारी क्लिनिक है और वहाँ उसके बाद जो ट्रीटमेंट, जो इंजेक्शन होते हैं वो लगते हैं। अगर तो डॉग ठीक रहता है 10 डेज़ तक तो फिर तो हम क्या करते हैं कि इंजेक्शन कम कर देते हैं। जैसे हम इंजेक्शन जो हैं वो 3 कर देते हैं, जिसको बोलते हैं प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस। लेकिन अगर हमें लगे कि डॉग जो है वो 10 दिन के बाद ठीक नहीं है, या रेबिड है, या उसकी डेथ हो गई है, या वो ट्रेस नहीं हो रहा, तो उस केस में हम प्रज्यूम करेंगे कि ये डॉग जो है रेबिड था और इसकी डेथ हो चुकी है। तो उस केस में हमें पूरा ट्रीटमेंट, जिसमें सीरम भी लगती है, जिसमें वैक्सीन भी लगती है, वो हमें लेना चाहिए। और इस केस में मुझे लगता है हमें कहीं किसी जगह भी, मैं नाम नहीं, रिलीजियस प्लेस कोई भी हो, कोई भी आदमी हो, अगर वो बिलीव करता हो तो उसके पास नहीं जाना चाहिए, क्योंकि मेडिकल कॉलेज में कम से कम 7 इयर्स मैंने उसी सेक्शन में काम किया है और 7 साल का एक्सपीरियंस मुझे लगता है बहुत बड़ा एक्सपीरियंस होता है। और इस केस में मैंने बहुत डेथ्स देखी हैं। और जो मेन कारण यही था कि वो लोग कभी उन्होंने किसी केमिस्ट से मेडिसिन ले ली, कभी किसी और से ले ली, वो स्पेशलाइज्ड बंदे के पास नहीं गए और उन्होंने पूरा ट्रीटमेंट नहीं लिया। इसमें ट्रीटमेंट हमें पूरा करना होता है। अगर डॉग रेबिड हो तो हाँ, अगर डॉग बिल्कुल ठीक है तो उस केस में जो है हम इंजेक्शन कम कर देते हैं। लेकिन मेरी एक और रिक्वेस्ट रहेगी लोगों के साथ कि जो लोग डोमेस्टिक डॉग्स रखते हैं उन सबको घरों में प्री एक्सपोजर प्रोफिलैक्सिस, मतलब हर इंसान को 3-3 इंजेक्शन जो हैं वैक्सीन के लगा लेने चाहिए कि अगर कुत्ता कभी पागल भी हो तो उनकी जान को कोई खतरा ना हो। तो एक ये और बात है जो बहुत लोगों को मालूम होगी। कोई भी चीज़ इस पर हल्दी मिर्च कुछ मत लगाइए प्लीज़, क्यों वो जख्म को और बढ़ाएगा। इसको सिर्फ साबुन से धोइए और हो सके तो डिटॉल साबुन हो या देसी साबुन हो और रनिंग वाटर में धोइए और 10 से 15 मिनट धोइए, ताकि उसमें जो रिस्क है रेबीज़ का जो बहुत कम हो जाएगा।
जी, जो ये आपने वॉश करने की बात कही गई है सिर्फ डॉग बाइट के लिए है, किसी भी जानवर द्वारा अगर बाइट किया गया उस सब पे ये लागू होता है?
ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैम, क्योंकि बहुत जगह लोगों को मालूम है कि सिर्फ डॉग से ही रेबीज़ होती है। जितने भी एनिमल्स हैं मैम, मंकी, काउ, बुफेलो और जंगल में जितने जानवर हमारे हैं, फॉक्स, वेल्स, उसके बाद अपना सारी अपना जो मंगूस जो है, मैंने देखा कि जम्मू में मंगूस बाइट बहुत कॉमन है और मंगूस बाइट को बिल्कुल सीरियसली लीजिए, क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। मंगूस तभी इंसान को काटता है, मोस्टली वो नेक से पकड़ता है जब वो रेबिड होता है। तो उस केस में बिल्कुल सीरम लीजिए और वैक्सीन भी लीजिए। सीरम का मतलब जहाँ पर हमें बाइट होता है वहाँ पर लोकल हमें उसको इन्फ्लेट करना होता है। और उसके बाद जो इंजेक्शन वैक्सीन के लगते हैं, पहले 5 लगते थे, आजकल 4 लगते हैं। इंटरडर्मल रजीम आ गई है, बहुत सस्ती रजीम हो गई है। और मुझे पूरा विश्वास है कि आजकल जितने भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स हैं, मेडिकल कॉलेज हैं, यहाँ पर फ्रीली अवेलेबल है और फ्री अवेलेबल है।
चलो, ये तो रही प्रिकॉशंस की बात कि हमें क्या क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए और तुरंत क्या कदम जो है हमें उठाने चाहिए। इसके अलावा जिन एरिया में काफ़ी ज़्यादा डॉग्स है उसको लेकर आपने जिस तरह से कहा कि हमें बुलाया जाता है, तो कोई एक बार फिर से आप कोई कॉन्टैक्ट नंबर है जो शेयर कीजिए हमारे व्यूअर्स के साथ, ताकि अगर उनको डॉग्स के रिगार्डिंग कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वो उस नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सके।
मैम, मेरा नंबर जो है वो 94191 94191 82088 है। मेरे पास मुझे काफ़ी फ़ोन आते हैं और जो हमारी टीम जो डॉग्स को अगर कोई इंजर्ड हो गया उसको ले जाएगी या उसको वैक्सीनेशन करने के लिए या उसको ऑपरेशन करने की जो टीम है वो डॉक्टर हमारे सुशील हैं, वेटनरी सर्जन हैं, उनके अंडर वो काम करती है। मैं उनका नंबर शेयर कर सकता हूँ, 9419203536। I repeat, 9419203536। ये इनको जहाँ हमारा जो I think जो मेल है, कमिश्नर सर की मेल है, मेरी मेल है, जहाँ डॉक्टर साहब की वेटनरी मेल है, किसी पे भी आप मैसेज जो है कन्वे कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं।
जी, तो क्या एक अवेयरनेस भरा मैसेज आप सभी के साथ शेयर करना चाहेंगे?
तो जो भी है अवेयरनेस का जो सबसे 2, 3, 4 मैसेज मैं अवेयरनेस करना चाहूँगा कि जिस मोहल्ले में जितने भी डॉग्स हैं, जितना हो सके उन डॉग्स को थोड़ा मतलब उनसे बड़े प्यार से उनको पेश आइए। उनको आप देखिए कि बहुत लोग बोलते हैं कि जिस स्ट्रेट डॉग्स जो हैं बड़ी, वो डोमेस्टिक डॉग से भी ज़्यादा जो है वो आपकी सिक्योरिटी करते हैं। कई जगह मैंने देखा है कि लोग क्या करते हैं, उनको दिन में अपने अपने घरों में बांध देते हैं, किसी एरिया में बांध देते हैं, खाना खिलाते हैं, रात को वो उनकी सिक्योरिटी करते हैं। तो उनसे प्यार करने के सिवाय मुझे लगता नहीं है कि उनको मारना या वहाँ से भगा देना कोई सोल्यूशन होगा, अच्छा नहीं होगा। एज ए ह्यूमन बीइंग हमको इनको केयर करना ही होगा और हम इनको लिफ्ट नहीं कर सकते। ये एक बहुत बड़ा मिथ है लोगों को कि हम इसको एक मोहल्ले से उठा के हम दूसरे मोहल्ले में ले जा सकते हैं। ये बिल्कुल इलीगल है, इसकी अगेंस्ट FIR laws होती है। इसलिए एज ए प्रोफेशनल मैं सब लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने भी मोहल्ले के आपके डॉग्स हैं उनको देखिए कि मैनेज करिए कि कैसे उनको हम प्यार से रख सकें ताकि वो लोगों को नहीं काटें। हम डोमेस्टिक फिर तो हम घर में भी कुत्ते रखते हैं, कहाँ काटते हैं वो, तो उसी तरह से इनकी भी केयर करिए और ओनली सोल्यूशन की जितनी जल्दी हो सके हम इनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करें। उसके लिए जो हमारा जो प्रोग्राम है, जो ABC programme है, जो हमारे म्युनिसिपैलिटी में चल रहा है, वो कंटिन्यू है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। डॉक्टर विनोद हमारे साथ जुड़े थे, जिन्होंने काफ़ी अच्छा मैसेज दिया कि डॉग बाइट से किस तरह से बचा जा सकता है। अगर किसी को डॉग बाइट कर भी लेता है तो उसके लिए हमें क्या कुछ इमीडिएटली एक्शन लेने की ज़रूरत है। उसके अलावा इन्होंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर शेयर भी किया, उसके साथ अन्य कॉन्टैक्ट नंबर भी शेयर किया जिसमें आप कॉन्टैक्ट करके अगर आपको कोई भी आपके एरिया में प्रॉब्लम आ रही है तो जम्मू म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन हमेशा आपके साथ है। इसके साथ साथ जो उन्होंने टिप्स बताया, अगर आप उसको फॉलो करते हैं तो आप ज़रूर डॉग बाइट से भी बच सकते हैं और कहीं ना कहीं ये अवेयरनेस जो है आपको सभी लोगों में फैलानी चाहिए। अगले बड़े लेकर फिर मैं हाजिर होंगी, तब तक आप देखते रहें Young Bites. जर्नलिस्ट अभिषेक बड़ू के साथ मैं पूजा ठाकुर, Young Bites जम्मू।